एवरीवन, आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल पे। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आ रहे हैं और आपको मेरे द्वारा लिखी हुई मेरी फैन फिक्शन अच्छी लग रही है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। और हर बार की तरह वापस आए तो welcome back, आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। चलिए आज का पार्ट स्टार्ट करते हैं। लास्ट पार्ट में हमने देखा था कि विंग और वांग जी दोबारा से गुसु आ गए हैं। विंग और वांग जी जब गुसु वापस आए थे तो इस बार के विंग के नेचर में वांग जी को बहुत डिफरेंस लग रहा है। आज वांग विंग पहले की तरह एरोगेंट नहीं बल्कि बहुत ज़्यादा सॉफ्ट साउंड कर रहे हैं, जो वो खुद नहीं जानते हैं कि क्यों हुआ है। कुछ ही दिन तो विंग वांग जी से अलग हुआ था, लेकिन उसके बाद भी वहाँ मतलब उस बीच में ही वांग जी विंग के इतने क्लोज कैसे आ गया, क्योंकि वांग विंग सुबह से ही वांग जी के आसपास रहने की, वांग जी के पास रहने की कुछ ना कुछ बहाने ढूंढता रहता है। जैसे वांग जी अगर आ, आ, अंकल के पास बैठा हो या ये कह दें वी चांसे के पास बैठा हो तो विंग भी वहाँ पहुँच जाता है। वांग जी अगर ग्रैनी के साथ कुछ बाहर काम करवा रहा हो तो वांग विंग वहाँ पहुँच जाते हैं। वांग जी समझ रहे हैं कि विंग जान पूछ के उसके पास रह रहा है और ये चीज़ वांग विंग वांग जी को मन में बहुत खुशी दे रही है। वहीं ग्रैनी भी देख रही है कि कैसे विंग की नज़रें वांग जी को जैसे छोड़ना ही नहीं चाहती। जहाँ वांग जी जाता है विंग की नज़रें वहीं घूमती रहती हैं। इसलिए ग्रैनी अब स्माइल करते हुए एकदम से आ, विंग को बोलती है, आ, विंग अगर तुम चाहो तो तुम ही वांग जी की मदद कर दो, मैं किचन में चली जाती हूँ। और ये बोल के वो बेचारे मतलब जहाँ बैकयार्ड पे ये लोग बैठ के अपना कुछ काम करते वहाँ से उठ के जाने लगती है। इस बात पे विंग थोड़ा एम्बेरस होता बोलता नहीं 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 मुझे कोई मदद नहीं करनी, मैं तो वैसे ही आपसे मिलने आया था, को आप करिए मैं मैं जा रहा हूँ कह के वहाँ से भाग जाता है। क्योंकि उसे पता है कि सब लोग अब ऑब्जर्व कर रहे हैं कि उसका ये पपी लव जो हमेशा वांग जी के आसपास रहने वाले, इसलिए वो बेचारा एम्बेरस होकर अपने कमरे में जाकर बैठ जाता है और अपने फ़ोन में कुछ स्क्रॉल करने लगता है। उसे आइडिया नहीं है कि उसका ये फ़ोन पूरा हैक है, जो न्यूज़ सिर्फ वांग जी चाहता है वही उस तक पहुंच रही है, जो भी उस सिटी में हो रहा है वो उस तक नहीं पहुंच रहा। उसके दोस्त के मैसेज जो फिल्टर होके ही वांग विंग के पास आ रहे हैं। विंग को लगता भी है कि क्यों उसके फ्रेंड्स उसे मैसेज नहीं कर रहे हैं, उन्हें तो मैसेज करना चाहिए, लेकिन उसके बावजूद भी वो यहाँ पे इतना खुश है कि उसे इन चीज़ों का ज़्यादा फ़र्क पड़ नहीं रहा है। वहीं विंग चुपचाप से अपने रूम में ही बैठा था जब वो वांग मतलब अपने और वांग जी की एक पिक अपने फ़ोन में देख रहा है। ये पिक जब वो लोग एक तरीके से शादी के बाद स्टेज पे आए थे तो लोगों ने फ़ोटोज़ नहीं खींची थी, ये वही वाली पिक है जो विंग की फेवरेट भी है। विंग इस पिक को बार बार देखता है और मन में सोच रहा है क्या हो गया है मुझे, क्यों मैं मैग्नेट की तरह तुम्हारी तरफ खींचता चला जा रहा हूँ, क्या कारण है कि मुझे आजकल खुद अपने ऊपर कंट्रोल नहीं रहता, मैं क्या करता हूँ, कैसे रिएक्ट करता हूँ, मुझे कुछ समझ नहीं आता, क्या कर दिया है तुमने मेरे ऊपर, कौन सा मैजिक करके बैठ गए हो तुम मेरे ऊपर।
विंग अपने आप में ही बड़बड़ा रहा है और वांगजी के पिक से बातें कर रहे हैं। वहीं वांगजी जो थोड़ी देर पहले इस गेट के बाहर आ गया था, उसे विंग का ये हरकत बहुत क्यूट लगती है, पर वो अपने ऊपर इस बार कंट्रोल नहीं करता, सीधा रूम में एंट्री कर देता है। वांगजी को रूम में आते देखे विंग थोड़ा सा घबरा जाता है और उसके हाथ से उसका फ़ोन जंप कर जाता है, जिसे वांगजी ही कैच कर लेता है। वांगजी प्यार से विंग के हाथ में वो फ़ोन वापस करता है और बोलता है, क्या बात है, बहुत प्यार से इस फ़ोन को निहार रहे थे, क्या देख रहे थे? इस बात पे विंग अब एकदम से अपना फ़ोन वांगजी से खींचता है और बोलता है, कुछ नहीं कुछ नहीं, बस ऐसे एक मैसेज देख रहा था। हम्म वैसे फ़ोन पे दिख तो मुझे तुम्हारी और मेरी पिक रही है, तो क्या हुआ, जब तुम्हें पता है, तुम देख चुके हो कि मैं तुम्हारी और अपनी पिक देख रहा हूँ, तो फिर मुझसे क्वेश्चन ही क्यों पूछ रहे हो? अब विंग थोड़ा गुस्सा करता हुआ, नखरा करता हुआ बोलता है, क्योंकि मैं तुम्हारे मुंह से सुनना चाहता हूँ कि तुम मुझे मिस कर रहे थे। अब विंग बड़ी बड़ी आंखों से वांगजी को देखने लगता है, क्योंकि मैंने तो तुम्हें बहुत मिस किया। और ये बोलने के बाद विंग के पास बिल्कुल वांगजी आके बैठ जाता है और धीरे से विंग की कमर पे हाथ रख के उसे हल्का सा अपनी तरफ पुश करता है, जिसके कारण उसका और विंग का फेस बहुत ज़्यादा एक दूसरे के क्लोज आ गया। इतनी क्लोज कि वांगजी जो बोल रहा है उससे उसकी सांसें विंग की स्किन पे फील हो रही हैं। वो वैसे ही और ज़्यादा सेडेक्टिव वे में विंग के कान में बोलता है, मैं तो तुम्हें रोज़ मिस करता था, every night, every time, every second, बस तुम ही मुझे मिस करते थे, क्या तुम्हें मेरी याद नहीं है? इस बात पे विंग थोड़ा सा एम्बेरस होता हुआ, थोड़ा सा ब्लश करता हुआ, लेकिन अपने ऊपर कंट्रोल नहीं कर पा रहा है, क्योंकि उसे विंग की, वांगजी की ये बातें, वांगजी का ये स्मेल जो इस समय उसे फील हो रही है, वांगजी की ये ब्रेथ जो उसकी बॉडी पे फील कर रही है, जिससे उसे एक अजीब सी हॉटनेस सी फील हो रही है, वो उसी फीलिंग में ही एकदम से बोलता है, I miss you too, I miss you so. इतना बोल के विंग बीच में रुक जाता है, क्योंकि वो इससे आगे क्या बोले वो समझ नहीं पा रहे। लेकिन वांगजी के लिए तो विंग ने उसे याद किया, ये चीज़ एक्सेप्ट करना ही बहुत बड़ी बात थी। वो तुरंत विंग को अब जैसे उसने कमर से पकड़ा था, अब और ज़्यादा क्लोज लाके उसके लिप्स पे पैशनेटली और हंगरीली किस करने लगता है, जैसे वो विंग को महसूस करवाना चाहता है कि वो विंग को कितना मिस कर रहा है। वहीं विंग भी जो अब तक एकदम शांति से बैठा था, वो अपने दोनों हाथों से वांगजी की नेक पे रैप कर लेता है और उतने ही पैशन से वांगजी को किस बैक करने लगता है। ये दोनों एक दूसरे को बहुत पैशनेटली किस कर रहे हैं। अब धीरे से ये दोनों बेड पे आ चुके हैं। वांगजी की वो हाथ जो अभी तक उसकी मतलब विंग की कमर पे थे, वो कब विंग की शर्ट के अंदर आ गए उसे भी पता नहीं चलता। वहीं विंग को भी वांगजी की ये वार्म हैंड जो उसकी स्किन पे रिमूव कर रहे हैं, उससे एक अजीब सी सेंसेशन हो रही है। लेकिन वो आज चाहता है कि वांगजी ना रुके, वांगजी ये ऐसे ही करता रहे, लेकिन वांगजी तो अपनी बात का पक्का है, इसलिए वो यहीं रुक जाता है और एकदम से इस किस को ब्रेक कर देता है, जो विंग को बिल्कुल अच्छा नहीं लगता। विंग चाहता था कि वांगजी ये किस बिल्कुल ना रुके, वांगजी तो इससे कहीं ज़्यादा करे, लेकिन वांगजी एकदम से विंग के ऊपर से उठता है और कहता है, I think मुझे यहीं रुक जाना चाहिए, वरना फिर मेरे लिए कंट्रोल करना बहुत मुश्किल होगा। और ये बोलने के बाद वा, वांग मतलब वांग जी बेड से उठ के जाने लगता है, जिससे विंग को बहुत गुस्सा आता है। विंग तुरंत वांग जी का हाथ पकड़ के ज़ोर से उसे पुश करके बेड पे गिरा देता है और खुद उसके ऊपर आ जाता है। और अब हंग्रीली और पैशनेटली वो वांग जी को किस करने लगता है, जिस तरह वांग जी उसे टच कर रहा था। अब वो वांग जी की टी शर्ट में अपना हाथ घुसा के उसे टच करने लगता है। अब वांग जी महसूस कर रहा है विंग को कैसा लगता है जब वो उसकी स्किन पे से हैंड रिमूव करता है। अब आज विंग वांग जी से ज़्यादा हॉट फील कर रहा है। आज वो चाहता है कि वांग जी उसे प्यार करे, उसके साथ वो सब करे जो वो पहले करता था। हाँ, उसी ने वांग जी को मना किया था, लेकिन आज वो ही चाह रहा है, इसलिए वो थोड़ा सा वांग जी से दूर होता है और कहता है, मैंने कहा ना, मैंने तुम्हें बहुत मिस किया और मैं अब तुम्हें फील करना चाहता हूँ। I want to do right now कह के अब दोबारा से वांग विंग वांग जी को बहुत हंग्रीली और पैशनेटली किस कर रहे थे। वांग जी भी कौन सा बेचारा चाहता था कि वो ना करे, वो तो खूब खुद ही ये चाहता था, इसलिए अब वो फ्लिप के ऊपर आता है और अब लस्ट भरी नज़रों से विंग की तरफ देख के बोलता है, तुम चाहते हो हम ये करें? कहीं ऐसा तो नहीं कि तुम, मैंने कहा ना अब मुझे कोई बात नहीं करनी, I want you. इस बात पे वा, वांग जी दोबारा से विंग को थोड़ा टीज करते बोलते हैं, लेकिन कहीं तुम्हें बाद में वांग जी लंजा, मैंने कहा ना मुझे तुम इस वक्त अब भी चाहिए। जिससे विंग की इस डिमांड पे वांग जी को बहुत विंग क्यूट लगता है, उसका बनी उससे कोई डिमांड करे डेविल मिस थोड़ी करेगा, इसलिए वांग जी अब एक पल नहीं लगाता विंग की बॉडी से कपड़ा रिमूव करने में। कुछ सेकंड में विंग की पूरी बॉडी अब न्यूड है, उस पर उसके बॉडी के कपड़े फ्लोर पे और कहाँ कहाँ है वो खुद नहीं जानता है, लेकिन विंग को ये चीज़ बिल्कुल भी एम्बेरसमेंट नहीं लग रही है, बल्कि आज इस डे नाइट टाइम में भी या डे लाइट में भी उसे वा, वांग जी के साथ ये सब करते हुए बहुत अच्छा लग रहा है। वो चाहता है कि वांग जी उसे ऐसे देखे, वो समझे कि वांग वो ही है, वांग जी ही है जो विंग को ऐसे देख सकते हैं। वही विंग को अपने सामने ऐसे देखे, वांग जी की आंखों की उस लस्ट को, उस ए, मतलब एक, एक तरह एक्सप्रेशन को देख के विंग को भी बहुत प्राउड फील हो रहा है अपने ऊपर, अपनी बॉडी के ऊपर। वहीं वांग जी भी अब धीरे धीरे विंग के सामने अपने कपड़े रिमूव कर रहे हैं, लेकिन वो बहुत स्लो स्पीड में कर रहा है जो विंग को अच्छा नहीं लग रहा है, इसलिए विंग जी खुद अब वांग जी के कपड़े ज़ोर ज़ोर से रिमूव करने लगते हैं और उसे बहुत पैशनेटली किस भी करने लगते हैं। आज अपने अल्फ़ा को इस लाइट में डे मतलब डे नाइट में इसे देख कर दे मतलब मसल्स वसल्स के साथ अपने सामने न्यूड पोजीशन में देख के विंग का भी ओमेगा बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हो जाता है और ये दोनों अपना everyday means everyday start कर देते हैं।
इन दोनों की इस हॉट सेशन की आवाज़ें ग्रैनी वैन को भी नीचे तक आ रही हैं। वैसे तो विंग बहुत कोशिश कर रहा है कि वो आवाज़ों पे कंट्रोल करे, लेकिन जब वांगजी उसके साथ है तो उसके लिए ये करना बहुत मुश्किल होता है। वांगजी जिस पैशन के साथ, जिस हंगर के साथ, विंग के साथ ये सब करता है, वो वो चीज़ विंग को और ज़्यादा एक्साइटेड फील कर देते हैं, जिसके कारण उसके मुँह से ऑटोमेटिकली इतनी तेज़ आवाज़ निकलती है कि ना चाहते हुए भी ग्रैनी वैन तक वो पहुँच ही गई होंगी। बेचारा विंग कोशिश भी कर रहा है बार बार अपने फेस पे अपने मतलब अपने माउथ पे हाथ रख के, लेकिन विंग को वो चीज़ अच्छी, वो वांगजी को ये चीज़ अच्छी नहीं लग रही, इसलिए वो तुरंत विंग के हाथ से मतलब माउथ पे से अब वो हाथ हटा देता है और कभी उसे किस कर रहा है, कभी उसे बाइट कर रहा है, नेक थाइस कमर मतलब ऐसा कोई एरिया नहीं है विंग का जहाँ पे वांगजी ने अपने हिकीज और बाइट्स ना दिए हों। विंग के लिए ये सब इतना ज़्यादा एक्साइटेड है, इतना ज़्यादा उसे हैप्पी फील कराता है। ये लव मेकिंग उसके उसको कब उस, मतलब एक तरीके से एक हेवनली फील करवाती है, उसे खुद समझ नहीं आता है। या कहाँ ये बेचारे बात करने गए थे, अब कहाँ रात का टाइम हो गया, डिनर का टाइम हो गया, पर जब ये दोनों नीचे नहीं आते तो बेचारी ग्रैनी वन थोड़ा शर्माते हुए, थोड़ा इन दोनों की फ़िक्र करते हुए, ना चाहते हुए इनके डोर को नॉक करती हैं। वैसे तो इनकी एक्टिविटी रुक चुकी है, उन्हें आवाज़ पता चल गया क्योंकि कोई आवाज़ें नहीं आ रही हैं, लेकिन वो चाहती नहीं थी कि इन दोनों को डिस्टर्ब करें। पर बेचारी ग्रैनी वन जब नॉक करती है तो वांगजी ही डोर खोलता है, क्योंकि उसका प्यारा बनी उसके हॉट सिक्स सेक्शन के मतलब एक तरह से छः बार ये सब करने के बाद उसका बेचारा बनी थक के सो रहा है और वो उसे उठाना नहीं चाहता है। लेकिन ग्रैनी वैन अपने हाथ में एक बड़ी सी ट्रे लेकर आई है जिसमें इन दोनों का डिनर है। बस वो भी ज़्यादा कुछ बोलती नहीं है। वांगजी के हाथ में वो ट्रे लेके वो तुरंत चली जाती है, क्योंकि वो देख रही है कि वांगजी ने एक लूज सी शर्ट पहनी है जिसका कुछ ही बटन्स बंद हैं, जिससे उसने उसने साफ दिख रहा है कि जितना हम एक तरह से वाइल्ड वांगजी है उतना ही वाइल्ड शायद विंग भी है, क्योंकि उसमें स्क्रैचेस के बाइट्स के मार्क दिख रहे हैं। तो वो भी वहाँ से फिर चुपचाप से निकल जाना ही सही सोचती हैं। वहीं वांगजी प्यार से उस डिनर टेबल को अपनी साइड टेबल पे रखता है, अपने सोते हुए बनी को प्यार से उठाता है और फिर उसे अपने हाथों से ही डिनर करवाता है। विंग भी आधी नींद में आधे जगे हुए कब वांगजी की एक तरह से चेस्ट पे सर रखते वांगजी के हाथों से खाना खाते ऐसे ही सो जाता है। वांगजी उसे पता भी नहीं चलता। विंग का ध्यान रखते हुए वांगजी को याद आता है कि आए वो सिर्फ एक दिन के लिए ही यहाँ आया था, अब उसे वापस वहीं जाना है क्योंकि उसे अभी बहुत सब कुछ करना है। उसे अपनी विंग के आ, उसके फादर का रियल फेस भी दिखाना है, लेकिन पहले वो आ, चाहता है कि सब कुछ बिल्कुल वैसे ही रहे जैसा उसका प्लान है।
इसलिए वो अपने प्यारे से बनी के साथ जितनी देर है, वो हर पल बिताना चाहता है। मॉर्निंग में जब विंग की आँख खुलती है तो देखते हैं कि सामने वांग जी रेडी हो रहा है, शायद जाने के लिए, क्योंकि वो प्रॉपर फॉर्मल वेयर पहन रहा है, एक बैग सामने रखा है जिसमें वो कुछ कपड़े रख रहा है, जिससे विंग का फेस जो वो हैप्पीली उठा था थोड़ा सा सैड हो जाता है। विंग तो ऐसे जगह हुए उसे जाते हुए रेडी देखते हुए और सैड होते हुए देखकर वांग जी भी विंग के पास आता है, प्यार से उसके मतलब एक तरह से माथे पे किस करता है और बोलता है कि तुम बिल्कुल अपसेट मत होना, मैं बहुत जल्दी वहाँ का काम ख़त्म करके यहीं आऊँगा, वरना मैं तुम्हें ग्रैनी को और फादर को अपने साथ वहीं लेकर चला जाऊँगा। बस कुछ टाइम की बात है बनी, फिर मैं तुम्हें हमेशा के लिए अपने पास, हर सेकंड के अपने पास रखूँगा, पर अभी तुम्हारा यहाँ रहना ज़रूरी है ग्रैनी के लिए और फादर के लिए। इस बात पे भी थोड़ा सा आँसू आ गए हैं उसकी आँख में, क्योंकि वो सचमुच में अपने अल्फ़ा को, अपने लंजा को जाने देख मतलब देना नहीं चाहता, अपने सामने ही रखना चाहता है। लेकिन वो क्या करे, वो भी जानता है कि वो पहले की तरह रिच नहीं रहे, क्योंकि उसे अब पैसे की वैल्यू भी हो गई है, उसे समझ भी आ गया है कि पैसे कमाना कितना ज़रूरी होता है। तो वो आज अपने अल्फ़ा को मना नहीं कर पाता, बस इतना ही बोलता है, मुझे तुम्हारी बहुत याद आएगी, प्लीज़ जल्द से जल्द मेरे पास आ जाना। इस बात पे वांग जी विंग को एक पैशन से किस करता है और बोलता है, तुम अपना बहुत ध्यान रखना और हाँ मैं बहुत जल्द वापस आ जाऊँगा, क्योंकि मुझे याद है कि मेरे प्यारे से बनी की कुछ टाइम में हीट आने वाली है। इस बात पे विंग के कान बहुत रेड हो जाते हैं और थोड़ा शौक भी हो जाता है, वांग जी को कैसे उसकी हीट साइकिल के बारे में पता है? हाँ उसकी अभी वो फेक हीट आई थी, लेकिन उसकी रियल हीट साइकिल के बारे में वांग जी को कैसे पता चला? वांग विंग के एक्सप्रेशन, शॉकिंग एक्सप्रेशन को देख के वा, वा, वांग जी अपने चेहरे पे कनिंग से स्माइल आता है और बोलता है, तुम्हारी सीजे ने ही मुझे बताया था। और ये बोलने के बाद वांग जी तुरंत अपना बैग लेके वहाँ से चला जाता है, जिसे विंग को बहुत एम्बेरसमेंट होती है और अपनी सीजे पे इतना गुस्सा आता है। उसकी सीजे ने उसके हस्बैंड को उसकी हीट साइकिल के बारे में बता दिया और उसे बताया भी नहीं। बेचारा विंग थोड़ा सा एम्बेरस होता है और कहता है कि इस बात पे वो अपनी सीजे से ज़रूर लड़ेगा और तुरंत अपने कपड़े पहन के नीचे जाने लगता है, क्योंकि वो वांग जी को गुड बाय करना चाहता था। वैसे तो उसकी बेचारे की बैक साथ नहीं दे रही है, इतनी जल्दी जल्दी वो सीढ़ियाँ उतर के जाए, पर वो क्या करे, आज अभी उसे ये दर्द, ये बैक पेन नहीं बल्कि अपने लंजा को जाते हुए गुड बाय करना है। वो जैसे ही ग्रैनी वैन से वांग जी मिलके जाते हैं तो विंग तुरंत से वहाँ करके गुड बाय करता है। इस तरीके से ग्रैनी वैन को और वहाँ विंग को छोड़ के जाना वांग जी को बुरा लग रहा है, लेकिन वो ये नहीं जानता कि वो जो ये हैप्पी टाइम बिता के जा रहा है, बहुत जल्द जनफैमिया का एक बुरा प्लान, उसके बनी को उससे दूर करने का प्लान कहीं इन दोनों के बीच में बहुत बड़ी मिसअंडरस्टैंडिंग क्रिएट करने वाला है।
जहाँ एक तरफ़ ये लोग हैप्पी टाइम बिता रहे हैं, वहीं दूसरी तरफ़ जैसा मैंने बताया था कि ग्रैंड जैन फैमिया शांत बैठने वालों में से नहीं है। वो पूरी जान लगा रहे हैं कि किसी भी तरीके से वो या तो अपना अंडरवर्ल्ड या ये सब कुछ जो उसका था वो वापस पा ले। वो कुछ इस तरीके से हार मानने वालों में से नहीं है। और अब तो उसे एक, एक कमज़ोरी भी पता चल गई है। जी हाँ अब हमारे मिंग्याओ ने हाथ मिला ही लिया है। कहते हैं ना सांप की फितरत कभी बदलती नहीं है। उसका काम है काटना तो वो काटेगा ही। तो मिंग्याओ भी उन्हीं सांपों में से एक है जिसकी फितरत कभी बदल नहीं सकती। वो डेविल की टीम में सिर्फ़ अपने लालच की वजह से आया था। उसके लिए डेविल की टीम का सक्सेस होना या उनका रिवेंज कोई मतलब नहीं रखता। उसके लिए तो सिर्फ़ उसका गोल इंपॉर्टेंट है और उसका गोल है हर हालत में शिचैन को पाना और उसने पाने के लिए किसी भी हद तक जा सकता है, चाहे उसके लिए क्यों उसे जै, जैन फैमिया का ही हाथ क्यों ना मिलाना पड़े। उसने इसी प्रोसेस के लिए सबसे पहले ढाल बनाया अपने फादर को, यानी अपने उस फादर को जिसने कभी भी मिंग्याओ को अपना बेटा एक्सेप्ट करा ही नहीं, अपना इलिजिटिमेट सन मानकर उसे हमेशा धुतकारा ही है। जी हाँ हाँ जिंग गॉनशान को, जिन गॉनशान के थ्रू ही मिंग्याओ जैन फैमिया से मिला था और जैन फैमिया से मिलते ही उसने जैन फैमिया को दो सजेशंस दिए और उनसे जैन फैमिया इससे काफ़ी इंप्रेस भी हो गए। पहली सजेशन तो थी कि किसी तरीके से चाइना के अंडरवर्ल्ड में काफ़ी टाइम से एंट्री करने वाला मतलब करने की कोशिश करने वाला आउटर जो चाइना का सी एरिया है, उसमें एक बहुत बड़ा गैंग है जो चाहता है कि चाइना के अंडरवर्ल्ड में एंट्री कर दे, लेकिन चाइना के बाकी अंडरवर्ल्ड वाले लोग और पुलिस ये उसे नहीं करने देना चाहते, क्योंकि वो एक बहुत ही ज़्यादा घटिया शैतान, हैवान टाइप का माफिया है। और वो है कोई और नहीं, शू चिंघो। चिंघो एक घटिया सा अल्फ़ा है जो अपनी एज में मतलब एक ए होता है ना मिड एज का है, जो फिफ्टी फिफ्टी फाइव के अराउंड होगा। देखने में बहुत भद्दा सा, मोटा सा आ है, लेकिन उस, उसकी हैवानियत और उसकी दरिंदगी जितनी सुनी जाए उतनी कम है। सबसे ज़्यादा तो वो घटिया है कैरेक्टर का। अल्फा ओमेगास को देख के उसके मुंह से राल निकलने लगती है। ऐसी हालत है कि ओमेगास को किसी के भी हो, किसी की वाइफ भी हो, किसी की मदर हो, उसे फ़र्क नहीं पड़ता। अगर उसे चाहिए तो वो उस बंदे की पूरी फैमिली को भी बर्बाद कर चुका है। ओमेगा के लिए वो कितना करेक्टर लेस है, इस चीज़ के बारे में भी एक तरह से मिंग्याओ ने जैन फैमिया को बताया था और शायद उस पर्सन से मिलके आके अब मिंग्याओ से और ज़्यादा इम्प्रेस हो गए हम जैन फैमिया। दूसरा प्लान भी जैन फैमिया को मिंग्याओ ने ही बना के दिया। मिंग्याओ ने बताया कि किस तरीके से वो विंग को वापस अपने साथ ला सकते हैं और विंग बहुत बड़ी कमज़ोरी है डेविल की। डेविल की कमज़ोरी कोई और नहीं बल्कि विंग है। ये जान के जैन फैमिया बहुत खुश हो जाते हैं। आज अपने प्लान के अकॉर्डिंग जैन फैमिया गुसु के बॉर्डर पे ही खड़े हुए हैं अपनी कार से शांति से। वो वेट कर रहे हैं कि जैसे ही वांगजी आज गुसु से बाहर निकलेगा तो वो गुसु में एंट्री कर देंगे। वो जानते हैं।
वांग जी का अब गुसु पे पूरी तरह से कंट्रोल है, लेकिन हाँ कुछ होता है ना कि एरिया है जहाँ वो जा सकते हैं। वो गुसु के ऐसे ही एक आउटर बाहर के रेस्टोरेंट में वेट कर रहे हैं और मिंग्याओ के थ्रू आज वो यहाँ विंग से मिलने वाले हैं। विंग को आज मॉर्निंग में आ, किसी ने एक लेटर के थ्रू मैसेज भेजा, कोई फ़ोन से, कोई नेटवर्क से नहीं, या नहीं कोई मेल या फ़ोन आया, बल्कि एक पुराने ज़माने वाली तरह पेपर, एक स्टोन में पेपर रैप होके उनके गार्डन में गिरा था। जब वो पेपर रैप मतलब विंग के हाथ में पड़ा तो विंग उसे देख के काफ़ी शौक हो गया, क्योंकि उसमें हैंडराइटिंग उसके फादर की थी। उसके फादर ने उसे बोला है कि वो उनसे मिलने गुस्से से बाहर है, क्योंकि जिस अल्फ़ा के साथ वो भी है वो अल्फ़ा उसके लिए बिल्कुल सही नहीं है। उस अल्फ़ा ने विंग की एक एक चीज़ पे कंट्रोल करा हुआ है, इसलिए वो ना चाहते हुए भी विंग को फ़ोन पे बात नहीं कर पाते। विंग ये सुन के काफ़ी शौक होता है, लेकिन वो अपने फादर की आ, मतलब पढ़ के काफ़ी शौक होता है, पर वो अपने फादर की हैंडराइटिंग को पहचानता भी है, इसलिए वो तुरंत उस एरिया एड्रेस पे जो लिखा हुआ है उसी पे जाने के सोचता है। वो ग्रैनी वैन से बोलता है कि वो वापस जॉब के लिए जा रहा है और वो वहाँ ना जाके बाहर जाने लगता है। ये बात वांगजी तक भी पहुँचाई जाती है। वांगजी जो रास्ते में ही मतलब एक तरीके से सिटी में एंटर कर चुका था, वो तुरंत वहाँ से वापस जाने है, क्योंकि वो जानना चाहता है कि विंग आज अचानक से कहाँ जा रहा है। मैंने कहा ना कि विंग के ऊपर हर टाइम डेविल के लोगों की नज़र रहती है, तो वो लोग भी उसे फॉलो करें। तो विंग देखता है कि गुसु के बाहर एक रेस्टोरेंट में उसके फादर वेट कर रहे हैं। जब विंग उनसे मिलने बिना मन के मिलने जाता है और गुस्से में उनके आगे आके बैठते हैं कि क्यों मिलने आए हैं वो, अब उन्होंने और उनकी वाइफ ने तो विंग को अपनी लाइफ से बाहर निकाल ही दिया है, तो आप इस तरह का लेटर भेज के उसके हस्बैंड और उसके बीच में क्या मिसअंडरस्टैंडिंग क्रिएट करना चाह रहे हैं। विंग गुस्से में आज बात कर रहे हैं। अगर पुराना वाला जैन फैमिया होता तो प्यार से विंग को मनाने की कोशिश करता, लेकिन इस समय तो विंग के गुस्से को जैन फैमिया पे और गुस्सा आ रहा है, लेकिन उन्हें विंग चाहिए, उन्हें विंग को वांगजी से दूर करना है, जिसका उनका पीछे अपना खुद का एक बहुत बड़ा सेल्फिश मो, मो, मतलब एक मोटो है। वो जानते हैं कि वो जो डील करके आए हैं उस घटिया से, एक तरह से माफिया से, उसके लिए विंग का इस समय वांगजी से दूर ले जाना सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। जानते हैं क्या कारण है जैन फैमिया आज विंग को यहाँ लेने आए हैं, उसका कारण क्या है, चलिए उसके लिए फ्लैशबैक में जानते हैं। जब जैन फैमिया उस घटिया से, मोटे से, भद्दे से, कैरेक्टरलेस अल्फा से मिलने उस माफिया मतलब एक तरह से ना उसके एरिया में पहुंचे, तो वो माफिया उन्हें देख के ज़ोर ज़ोर से हंसने लगा और बोला, क्या बात है, आज माफिया किंग जैन फैमिया और उनके वो दो प्यारे प्यारे दोस्त वैन रोहान और जिन गौनशान एक साथ मुझसे मिलने आए हैं। इस बात पे जैन फैमिया अपनी जगह से आगे आता है और बोलता है, कारण बहुत बड़ा है, क्योंकि तुम्हें और हमें जो चीज़ चाहिए वो हम एक साथ मिलकर ही पूरा कर सकते हैं। अच्छा तुम्हें क्या लगता है कि मुझे क्या चाहिए? इस बात पे जैन फैमिया अपने चेहरे पे एक कनिंग सी स्माइल देते हुए बोलते हैं, मैं अच्छे से जानता हूँ, आप पहुँची हुई चीज़ हैं, आप पहले से ही सब कुछ जान चुके थे, मेरे आने से पहले आपको पता चल चुका है कि अब कहने के लिए मैं माफिया किंग था, लेकिन अब मेरे पास कोई भी मेरे अंडरवर्ल्ड की पावर नहीं है। पूरी तरह से उस डेविल ने मुझे बर्बाद करने की कोशिश की है, उसने मुझसे मेरी कंपनी छीन ली। अंडरवर्ल्ड में अब उसका रूल मुझसे ज़्यादा चलता है और मैं ऐसा नहीं होने देना चाहता। आप और मैं दोनों उस अंडरवर्ल्ड को दोबारा रूल करना चाहते हैं और मैं आपको वादा करता हूँ कि मैं आपको उस अंडरवर्ल्ड में आने दूँगा जिसमें अब तक आप जाने की कोशिश कर रहे हो, और आप मुझसे मिलके क्यों ना हम दोनों मिलके उस माफिया यानी उस डेविल को ही ख़त्म कर दें। इस बात पे वो मोटा सा भद्दा सा अल्फ़ा यानी चुएंग हुए वो जानता है कि वो चाहे कितना भी आ, मतलब स्ट्रांग हो, लेकिन डेविल से पंगा लेने की तो उसकी भी औकात नहीं है। डेविल बहुत ख़तरनाक है और जब डेविल की हिट लिस्ट में कोई आ जाए तो उसका सर्वाइव करना नामुमकिन है। और बिना बात के वो क्यों डेविल से पंगा ले, इसलिए वो डायरेक्ट बोलता है, मेरा डेविल से पंगा लेने का क्या मतलब, मेरा डेविल ने कुछ नहीं बिगाड़ा, मेरा काम यहाँ है, मुझे उससे डेविल का क्या मतलब, वो मेरा दुश्मन कैसे बनेगा और मैं उसके तुम साथ क्यों बिना बात के लड़ाई करूँ। इस बात पे अब जनफेमी अपना बात क्लियर करते हुए बोलते हैं, क्योंकि मैं आपसे वादा करता हूँ कि डेविल के मरते ही मैं आपको अंडरवर्ल्ड का आधे से ज़्यादा शेयर दे दूँगा, आधे से ज़्यादा आप अंडरवर्ल्ड का काम संभालिएगा। आप काफ़ी टाइम से चाइना के अंडरवर्ल्ड में आना चाहते हो, लेकिन उन्हें आपको आने नहीं दिया जा रहा, उसके पीछे भी ये डेविल ही है। या अगर डेविल को हम मिलके ख़त्म कर देंगे तो आप अंडरवर्ल्ड में आ सकते हैं। दूसरा, मुझे पता है कि आपको अल्फ़ा ओमेगास कितने पसंद हैं और मैं आपको दूसरा एक ऐसा ही ओमेगा दूंगा जो आप कहे मतलब मना नहीं कर पाएंगे। ये बात जैन फैमिया को उसके लोगों ने बताई थी कि अगर कोई भी काम निकलवाना है इस घटिया अल्फ़ा से तो सबसे पहले इसे ओमेगा का भी लालच दे सकते हैं, ये ओमेगास के लिए तो कुछ भी कर सकता है। इसलिए एक तरीके से इसकी इसी कमजोरी पे चोट मार रहे हैं जैन फैमिया। जैन फैमिया की तरफ देखते हुए अब इसके चेहरे पे एक कनिंग सी स्माइल आ जाती है। अच्छा, कौन से ओमेगा की बात कर रहे हो तुम? अब जैन फैमिया एकदम से अपनी पॉकेट से कुछ फोटोग्राफ्स निकाल के रखता है, जिसे देख के इस घटिया से अल्फ़ा के मुंह से राल आने लगती है, क्योंकि ये शायद उसने अपनी पूरी लाइफ में कभी कोई ओमेगा नहीं देखा होगा। इतना ज़्यादा ब्यूटीफुल ओमेगा है, इतना ब्यूटीफुल कि जैसे फोटोग्राफ्स में भी इसकी ब्यूटी चीख चीख के बता रही है कि इससे ज़्यादा ब्यूटीफुल ओमेगा तो इसे कभी दिखे मिल ही नहीं सकता है। अब ये पर्सन एकदम से बोलता है, कौन है ये? अब अचानक से जैन फैमिया बोलना शुरू करते हैं, ये ये सबसे ब्यूटीफुल ओमेगा है चाइना का अब तक, और ये मैं आपको दूँगा अपनी लॉयल्टी आपको जताने के लिए। ये मेरा ही सबसे छोटा बेटा वी वुशियान है, जिसे डेविल ने ज़बरदस्ती मुझसे दूर छीन कर दिया है। मैं आपको इस मतलब ये ला के दूँगा ये प्रूव करने के लिए कि मैं आपके साथ कितना लॉयल हूँ। अगर आप मेरा साथ देंगे तो मैं आपको अपना बेटा दे दूँगा। ये आप मेरी लॉयल्टी आपके लिए प्रूफ भी करेगा। और दूसरा, अगर मुझे मेरे बेटे को किसी को देना ही है तो मैं क्यों उस डेविल को दूँ, बल्कि मैं तो आपको ही ना दूँ। इस बात पे वो पर्सन मन में सोचता है कि शायद जैन फैमिया अपने बेटे को दे रहा है तो कितना ज़्यादा मतलब एक तरीके से इस पर्सन पे भरोसा कर रहा है। वो नहीं जानता है कि वी वुशान डेविल का रियल सन है ही नहीं, मतलब सॉरी जैन फैमिया का रियल सन है ही नहीं। ऊपर से उसे तो अब वी वुशान को देख के उसे पाने की इतनी होड़ मच गई है, उसे अपने पास लाने की इतनी होड़ मच गई है कि वो जैन फैमिया के साथ तुरंत हाथ मिला लेता है। अब जैन फैमिया यहाँ से निकल के बहुत खुश है क्योंकि उसे पता है कि अकेले तो वो कुछ नहीं कर सकता, लेकिन इस पर्सन की पावर, इस पर्सन के लोगों के साथ मिलके वो डेविल को बर्बाद कर सकता है। दूसरा, वी वुशान को वो वैसे भी अपने काम के बाद यूज़ करने, मतलब एक तरह से मारने ही वाला था, तो अगर वो भी ईशान को इस तरीके से यूज़ भी करेगा तो क्या भी गलत करेगा, वो यही सोच रहा है। वहीं दूसरी तरफ विंग अब अपने फादर के आगे बैठा हुआ है और सोच रहा है कि आज उसके फादर क्यों मिलने आए हैं। उसे ये नहीं पता कि ये घटिया आदमी आज उससे इसलिए मिलना है क्योंकि वो इसे अपने लिए यूज़ करने के लिए यहाँ से ले जाना चाहता है। वो डेविल को दो तरह से चोट पहुंचाना चाहता है क्योंकि उसे मिंग्याओ के थ्रू पता चल गया है कि डेविल अब विंग को प्यार करता है। वो विंग के प्यार को, मतलब डेविल के प्यार को विंग की लाइफ से दूर, मतलब उसकी लाइफ से दूर करना चाहता है, और दूसरा विंग को अपने काम के लिए यूज़ करना चाहता है, इसलिए वो आज यहाँ बैठा है। अब वो विंग के सामने अपना मासूम सा नाटक करते हुए बोलता है, क्योंकि तुम मेरे सबसे प्यारे बेटे हो, मैं तुम्हें एक ऐसे इंसान के पास कैसे छोड़ सकता हूँ जो कितना गिरा हुआ और घटिया है। इस बात पे विंग शॉकिंगली अपने फादर की तरफ देखता है और बोलता है, हाँ ये आप क्या बोल रहे हैं, लंजा बिल्कुल भी घटिया नहीं है, बल्कि वो दुनिया का सबसे बेस्ट अल्फा है। मैं लकी हूँ कि लंजा मेरी लाइफ में है। इस बात पे जैन को अंदर से तो बहुत गुस्सा आ रहा है, लेकिन वो फिर से थोड़ा स्माइल करते हुए बोलते हैं, पर तुम्हें समझ में नहीं आ रहा कि मैं तुम्हें ऐसा क्यों बोल रहा हूँ। तुम उसके प्यार के नाटक में मत फंसना, वो तुमसे कोई प्यार नहीं करता, उसने तुमसे शादी करी है तुम्हारी लालच के लिए। तो तुम्हें पता है तुम्हारे सामने वो ये कहता था कि वो you corporation में काम नहीं करेगा, लेकिन वो आजकल you corporation में ही काम कर रहा है तुम्हारी मदर के साथ मिलके। उसने मुझे आ, मेरी ही कंपनी से बाहर निकलवा दिया है और आज भी वो you corporation में ही गया है। तो मैं यकीन नहीं आ रहा। ये बात बोलने के बाद एकदम से जैन फैमिया विंग के सामने एक बड़े से न्यूज़पेपर की कटिंग रख देते हैं जिसमें उसकी मदर स्टेज पे खड़ी हुई हैं, पीछे एक साइड लान कुरैन खड़े हैं, ओ लान शिचैन खड़े हैं और दूसरी साइड वांगजी खड़े हैं। अपनी मदर के साथ वांगजी को देख के विंग शॉकिंगली अब जैन फैमिया की तरफ़ देखने लगता है। अब जैन फैमिया मौके का फ़ायदा उठाते हुए एक बड़ी सी फ़ाइल विंग के आगे रख लेते हैं। तुम मेरे सबसे प्यारे बच्चे थे, तुम्हें मैं सबसे ज़्यादा प्यार करता था। तुम्हें लगता है कि मैंने तुम्हारी शादी के लिए ऐसे ही अग्री कर दिया? नहीं, मैं उस समय चाहता था कि वांगजी को ये लगे कि मैं शादी के लिए मान गया हूँ, लेकिन असलियत में मैं उसका बैकग्राउंड चेक करवा रहा था। और देखो मुझे क्या मिला उसके बैकग्राउंड चेक करवाने के बाद। ये बात बोलने के बाद जैन फैमिया उस फाइल्स को, को विंग के आगे रख देते हैं। विंग उस फाइल की तरफ देख रहा है और अपने फादर की तरफ देख रहा है। अब जैन फैमिया फिर से कंटिन्यू करते हैं। इस फाइल में उस दिन जो कुछ तुम्हारे साथ हुआ वो सब वांगजी का प्लान था। ये देखो, ये सब वांगजी ने प्लान किया है। सिर्फ तुम ही थे जो हीट में आए थे, उसके अलावा कोई पर्सन हीट में नहीं आया था। वांगजी ने एक प्लान के थ्रू तुम्हारे साथ फिजिकल हुआ, तुम्हें मार्क किया और उसके बाद उसी ने तुम्हारी वीडियो सबके बीच में लीक करवाई ताकि मजबूरी में हाँ तुम्हारी फैमिली को उससे शादी करवानी पड़े। ये सब वांगजी का प्लान था। उसने एक प्लान के थ्रू तुम्हें फंसाया है। वो उसने ये सब तुम्हारी जायदाद के लिए किया है, तुम्हारे पैसे के लिए किया है। वो कोई अच्छा अल्फ़ा नहीं है, बल्कि वो एक बहुत शातिर अल्फ़ा है। वो कितना गिरा हुआ हो सकता है, तुम तो यही सोचो ना। उसे एक मिनट नहीं लगाया तुम्हारे कैरेक्टर को पूरी दुनिया के सामने उछालने में। तुम्हारी और अपनी प्राइवेट एक तरह से वीडियो अगर वो ऑनलाइन पोस्ट करवा सकता है तो क्या ट्रस्ट करोगे तुम उस अल्फ़ा पे? बहुत बड़ी हिट कर रहे हैं जैन फैमिया। वो जानते हैं कि वांगजी के ने जो ये काम किया था वो बहुत गलत था और वो इसी चीज़ को विंग के सामने हाईलाइट कर रहे हैं। विंग जो उस फाइल को बार बार पढ़ रहा है तो उसकी आंखों से नॉन स्टॉप आंसू बह रहे हैं। उसे एक मिनट में उसकी पूरी दुनिया उजड़ी हुई लग रही है। उसे अपने पेरेंट्स पे गुस्सा था, नाराज़गी थी, लेकिन इस समय तो उसे इतना हर्ट फील हो रहा है। उसके दिल में जैसे कितनी सारी कि, किसी ने सुइयां चुभो दी हो, इतना शार्प पेन फील हो रहा है। उसे लग रहा है कि जिस अल्फ़ा को उसने प्यार किया, लाइफ में पहली बार किसी अल्फ़ा की तरफ वो अट्रैक्ट हुआ था, उसका लंजा कितना बड़ा फ्रॉड था। ये सब लंजा ने प्लान के थ्रू किया, उसे फंसाया, उसकी वीडियो इस तरीके से मतलब सोशल मीडिया पे डाली ताकि वो उससे शादी कर सके। ये बात सुनने के बाद विंग की आंखों से लगातार आंसू बह रहे। वहीं वांगजी भी अब तक यहाँ रेस्टोरेंट में पहुँच गया था, पर वो देखता है कि विंग और जैन फैमिया एक दूसरे के सामने बैठे हैं और विंग के हाथ में कुछ फाइलें हैं। विंग हमारे डेविल को जैसे ही महसूस होता है कि क्या हो रहा है तो उसके अंदर का गुस्सा बहुत ज़्यादा बढ़ने लगता है। उसके गुस्से में मुट्ठियाँ टाइट हो गई हैं क्योंकि उसे उम्मीद नहीं थी कि जैन फैमिया विंग तक पहुंच पाएगा। कैसे विंग जैन फैमिया तक पहुंचा, उसे इसी चीज़ से सबसे ज़्यादा शौक लगा। उसके लोगों के होते हुए भी विंग जैन फैमिया से मिल पाया, उसे उस चीज़ का भी बहुत खुंदस आ रही है। और ऊपर से इस समय विंग की ये आंखें जिनमें आंसू भरे हुए हैं और वो घूर घूर के वांगजी को देख रही हैं, ये आंखें वांगजी के मन को बहुत डर महसूस करवा रही हैं। शायद डेविल को के पॉइंट ऑफ व्यू से सोचे तो उसका प्लान सामने आ गया है, बस यही हुआ है। लेकिन अगर एक अल्फ़ा के पॉइंट ऑफ व्यू से सोचे, विंग के हस्बैंड के पॉइंट ऑफ व्यू से सोचे, उस लवर के पॉइंट ऑफ व्यू से सोचे।
जो विंग को इतना प्यार करता था, आज विंग की आंखों में अपने लिए वो नफरत, गुस्सा और एक तरीके से होता है ना थोड़ा सा लाचारीपन देखकर अब उसे बहुत ज़्यादा दुख हो रहा है, उसे महसूस हो रहा है कि शायद जैन फैमिया ने बहुत स्ट्रांगली ये अटैक किया है वांग जी के ऊपर। वो जानता था कि वहाँ जैन फैमिया कुछ ना कुछ तो करेगा, लेकिन वो उसके विंग को ही उससे दूर करने की कोशिश करेगा। वो, वो इस चीज़ का कहीं ना कहीं डेविल को आइडिया तो था, लेकिन वो इस तरह सक्सेस हो जाएगा ये डेविल को आइडिया नहीं था। डेविल इससे पहले कुछ कर पाता, जैन फैमिया ने ही ये कर दिया। अब जैन फैमिया अपने चेहरे पे कनिक से स्माइल करते हुए वांगजी की तरफ देख रहे हैं। अब विंग अपनी जगह से उठता है, उसके हाथ में वो फाइल है और उसके कदम एक जैसे जैसे वांगजी की साइड बढ़ रहे हैं, वांगजी के मन में एक अजीब सी घबराहट हो रही है। विंग गुस्से में वांगजी के बिल्कुल सामने आता है और उतने ही गुस्से में वो फाइल वांगजी के फेस पे फेंक के मारता है और चीखते हुए बोलता है। और आज का पार्ट यहीं रुकता है। सो गाइस कल पता चलेगा क्या होगा वांगजी और विंग के बीच में, क्या इनका ये हैप्पी रिलेशनशिप बस यहीं ख़त्म है। वांगजी ने गलत तो किया था, वो उसके लिए उसे पनिशमेंट तो मिलेगी, पर क्या उसकी पनिशमेंट उसका विंग उससे दूर हो जाएगा ये है। प्लीज़ इसको देखने के लिए आप नेक्स्ट पार्ट ज़रूर सुनिएगा। I hope आपको ये फैनफिक्शन अच्छा लग रहा हो। Thank you.